लोग जब सरक पर उतर गए लोग जब संघर्ष के रास्ते को पकर लिया तो दुनिया की कोई तागत नहीं है जो अंदोलनकारियों से बात नहीं करी बारता उनको करना पड़ेगा जहां तक सरकार की बात है सरकार के भी नौलेज में यह बात गई होगी क्योंकि तमाम दिकारियों को सुनना पड़ेगा अभी हम परसो जाएंगे कल जाएंगे तो दीजीपी से भी बात करेंगे प्रसासन का ताकत नहीं है कि इतने महिलावां का है हुजूम को लगातार जेलना अभी भी दासत में है बिरोल डियस्पी बिरोल एस्डियो बिरोल के पदाधिकार करते हैं कि करेंगे तो जनता का मनोबल आगे बढ़ेगा हमारे खिलाप जाएगा और जादे तेज होगा लडाई इसलिए लगातार जो जूलूम हुआ है यहां इसके डर के मारे यह लोग कर रहें लेकिन दासत में हैं डर हैं उनको डर नहीं होता तो आके बात करते मामले क को निप्टारे का कोशिज करते हैं इसलिए जनतांतिक प्रिकडिया के तहट बात नहीं कर रहे हैं अभी हम उसी गाओं के कांड को लेकर मौजूद है इस बिरॉल में जो पिछले कई दिनों से धरना होड़ा है हमारे साथ कॉम्मिस्ट पार्टी के राज्य सचिप मौजूद है उनसे बात करेंगे इनके चारो सैड ये पिजित महिला सब मौजूद है जी हाँ इसमें डॉम भी है इसमें पासमान भी है इसमें मुस्लिम भी है सभी समुदाई के लोग हैं बहुत अच्छी बात इन्होंने कही एक रिपोर्टर को कि हिंदू मुस्लिम भाई भाई लेकिन ये दो महिना से परेसान है पुलीस की बरबरता से परेसान है पुलीस गुंडा बन जाता है जिस पुलीस को जनता की रक्षा के लिए बनाया जाता है वो जनता की रक्षा ना करके उसका भक्षक बन जाता है घर में घुच जाता है ना बच्चे को देखता है ना प् की सीचार बनाता है। इसकी वजह से कोई भी ऐम बनता है। जब यह परेशान होतेय। scorटीन ढ़ीज two-mana से परेशाण डरभंगा अब एक ही सवाल है क्या ये गरीब लोग ऐसे ही पड़ेसान रहेंगी स्महागटवंदन की सरकार में वारी की घटना का विश्ट्री चर्चा आपने किया हम लोगों नो भी हमारी पार्टी के लोग और यह तबाम सर्वदलिये लोगों ने वहां जाँच की यह पुलिस की बर चाहते हैं नोटीस तो उनको लेना पड़ेगा लोग जब सरक पर उतर गए लोग जब संगर्ष के रास्ते को पकर लिया तो दुनिया की कोई तागत नहीं है जो अंदोलन कारियों से बात नहीं करी बार्ता उनको करना पड़ेगा जहां तक सरकार की बात है सरकार के भी बीजीपी से भी बात करेंगे और फिर एक कारबाई की बनावेंगे यहाँ इस कानून को नहीं मानते आपने कानून तोड़ा है तो हमारे लिए भी कानून नहीं है और सब्सक्राइब करेंगे और फिर मार्चाउन होगा दिखाए रही होगी सेम इसी तरह बिरॉल छेतर में पुलीस रात में घुज जाती है दारुबाज कह के दस बाराग घर के लोगों को महिला को पीड देती है एक जग़ की घटना नहीं आए णेको जगह परिशान है जादातर महीला परेसान है यहां नो की MP के लोग बिधायक के लोग कोई ने रहते हैं जो को भी रहते हैं जिनको वोट देना तो आता है लेकिन अपना जीकार छीनना जातौ इन कभी कहीं दौड रहें dot चींट को गुमा देटें कहते हैं पुलिष वंदन की सरकार है यहां महांकडवंदन की सरकार का सियम है या पुलिष का सियम पुलिषका देता है सही रास्ते पर चलने के लिए जहां तक सरकार का है सरकार अपना कैबिनेट चला रही है बिहार को चला रही है वो देख रही है और हम लोग भी परतिवाद की कारवाई को कर रहा है सरकार को नोटिस लेना होगा पदाधिकारी को नोटिस लेना होगा और जब यहां से पूरा इलाका खड़ा होगा सरक पर आज भी उस रूप से लोग प्रतिवाद के लिए तयार नहीं हो पाए हैं यहां तक आपने कहा डेमोक्रेसी का तहरा ठारा बरस के नागरी को मत देने का अधिकार है यही सबसे बेस्ट रास्ता है जिससे हम सरकार बनाते हैं सरकार को हटा कई गरवरियां हैं आप जानते हैं आज कई जगह पर घरम के आधार पर दारू के आधार पर रुपया के अधार पर देमोक्रेसी को खत्रा में देमोक्रेसी आज खत्रा है इन तमाम तत्तों से और उसके खिलाफ भी लड़ना पड़ेम इसी जनता को और संगठित तागत ही इसके खिलाफ लड़ेगी जो सही जनतांत्रिक निर्णे हो अईशा तो नहीं कि पुलीस पर शासन सरकार को बदनाम करने की साजिस कर रही है दारू माफिया से लेकर ये गरीब परिशान है वहां तर जब घटना हो रही है तो क्या मने इस हुए दारू का हालत यह है जिसमसे गड़ीवे लोग का घर पिटाता है वही एक्टी पर्सेंट जेल में है जो हैप्स है इस समाज का उसका तो सप्लाई है उसको बिल जाता है समस्व समय हो गया अगर आप पुलीस पर सासन के खिलाफ जाते हैं तो आप पर केस हो जाएगा आप अगर सरकार के खिलाफ जाते हैं तो आपको हतकरिया लग जाएगी आपको जेल में जाना परेगा जिसकी वज़े से इस गरामिन छेतर के गरीब लोग दब कर रह जाते हैं अपनी आवाज को उठा नहीं पाते हैं इन सब पर कई बार केस हुआ एक सो साथ एक सो दस बह होती है तो उस मुकदमे की हम निंदा करते हैं लेकिन अगर अंदोलनकारियों पर मुकदमा होता है तो अंदोलनकारी मुकदमा से डरने वाले नहीं हैं अगर जरूरत परेगा यह जो अन्याई हुआ है यह जो जुल्म हुआ है इसके खिलाप अगर जेल भी जाना परेगा तो हमारे साथ ही जेल जाएंगे मगर ये जो अन्याई के खिलाप जुल्म के खिलाप जो लराई चल रहा है वह लराई अंतिम दौर में पहुचेगा और ये भुवारी घटना में जो भी पुलीस पदाधिकारी है जो जिन्होंने ये पुलीस प्रसासन के मुखाटा पहन कर इ इसको निश्यत तोर से कारवाई करना होगा कारवाई होगी मुकदमा से अंदौलनकारी डरने वाले नहीं है मुकदमा और तेज होगा महागडबंदन में कौमिनिस्ट भी सामिल है कौमिनिस्ट भी पार्टी में है अभी सरकार में है महागडबंदन में सब आते हैं लेकिन इतनी लेट हो रही है, खुद महागटवंदन के कई नेता इस धरनास्तल पर बैठे हैं, शुरू से संघर्ष कर रहे हैं, अभी तक नियाई नहीं मिला, दो मेना होने को है, पहले ही बताया जा चुका है कि सरकार बदल गई है, लेकिन प्रसासनिक जो बनावट है वह ही है, उ उस पर इस आपने कहा प्रसासनिक बनावट नहीं बदली, डीज़ीपी चेंज हो गए, कई जिला के एसपी चेंज हो गए, यहीं कह रहे हैं, कि थोड़ा समय तो लगेगा ठीक करने में, एक, दुसरा हम यहीं नहीं कहते कि महागटवंदन की सरकार आ गई ते सारा चीश च बड़ेगी, सरकार के घोस्तना के बाबजूद दारू बिकरी नहीं रुखा, अपराधियों का अपराध करना नहीं रुखा, आज किसी का जमीन कोई लिख देता है, जमीन का लूट हो रहा है, नहीं रुक रहा है, हमारे कहने का मतलब है कि प्रसासन का असर घट रहा है, च जूकी उसका काम गैर कानूनी होता है जन्विरोधी होता है। तो जैसे जन्विरोधी काम को अंजाम दिया जाएगा प्रसासन के दोड़ा, निश्ची तोर से प्रसासन का असर घटेगा। इस वार जहां तक बुआरी का सवाल है बुआरी के सवाल को उठाने वाले जो हमारे महागठवंदन के या स्थानिय समाजिक राजिंतिक कार्ज करता हैं उनको हम धन्यवाद देते हैं अपने पार्टी के तरफ से कि लगातार बिरोल में जो घटना घट रही थी उन्होंने ब उसके पहले लड़ाई नहीं हुई है निश्ची तॉर से बौरी में जब लड़ाई फसा है तो प्रसासन को पर इस इस मामले में कारवाई प्रसासन को करना परेगा किसी भी किमत पर चाहे इस लड़ाई को जिस अस्तर तक ले जाना परे जेल भरो अभियान हो बंद हो चाहे उससे उपर भी जाना परे तो इस पर कारवाई सरकार को प्रसासन को करना परेगा उसके अलाबे अब कोई चारा नहीं है चुकि इसलिए साथ दिन से इन लोगों को बैठना पड़ा कि दो महिना से इंतजार करना पड़ा धरना है साथ दिन से दो महिना से इंतजार करना को हाइलाइट करने में समय लगा है जिस दिन से घटना घटी उसके बाद से प्रतिबाद होता इस धंग से तो निश्ची तोर से कारवाई हो गई रहती प्रसासन का ताकत नहीं है कि इतने महिलावां का है हुजूम को लगातार जेलना अभी भी दासत में है बिरोल डीयस्पी बिरोल स्डियो बिरोल के पदाधिकारी इसलिए कारवाई नहीं करते हैं कि कारवाई करेंगे तो जनता का मनोबल आगे बढ़ेगा हमारे खिलाब जाएगा और जारे तेज होगा लडाई इसलिए लगातार जो जुलम हुआ है यहाँ इसके डर के मारे यह लोग कारवाई नहीं कर रहे हैं लेकिन दहसत में हैं डर है उनको डर नहीं होता तो आके बात करते मामले को निप्टारे का कोशिज करते चुकि वो दहसत में हैं इसलिए जनतांतिक प्रिकडिया के तहट बात नहीं कर रहे हैं उचित कारवाई नहीं कर रहे हैं दहसत में यहीं है डर जो यहां तक आने में रोकता है हम समझते हैं कि इस जड़ से उनको काम नहीं चलेगा चुकि हम लोगों ने हस्तक छेप किया है अब जा रहे हैं जिला में राज में इस पर बात होगी और बात करके इस पर करवाई किया जाएगा निश्ची तोर से यह बौरी के जनता की जीत होग के उसको पीट रागा जिस जिस रूप में उनको अपना काम करना चाहिए डूटी करना चाहिए नहीं करते हैं गलत पैसा कमाना गलत धंदा करना चाहते हैं और पैसा और अधिक पैसा कमाने के चक्कर में वो गैर कानूनी काम करते जा रहे हैं वही गैर कानूनी बौरी किया प्रवारी पर दोसी कर्मियों पर निश्चित कारवाई होगा हम आज ये बिरोल अनुमंदल केमपस में अपने पार्टी कोड से कह के जा रहे हैं कि कारवाई इनको करना पड़ेगा